Hey there, this is Nidhi and welcome to Online Kaksha. जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि I will be coming up with the maximum question series for CTET examination before CTET examination. So here I am. Without any delay, let's get started. तो पहले फर्स्ट पार्ट, ये इंग्लिश पेडागॉजी का फर्स्ट पार्ट है। इसमें सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक हैं जो एग्जामिनेशन से पहले आपको फोकस करने चाहिए सो that आपके क्वेश्चन वहाँ पे बन जाएं। तो पहला क्वेश्चन, पहला टॉपिक जो है हमारा वो कॉम्प्रिहेंशन ऑफ पैसेज से आपके पंद्रह मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं, फिफ्टीन मार्क्स के, जिसमें से आपको उसमें कुछ भी नहीं करना रहता, नंबर आपके रखे हुए हैं, सिर्फ आपको क्वेश्चन पढ़ के पैसेज में जाके उस पैरा से अपने आंसर्स निकालने हैं। ठीक है, तो ये पढ़ने की ज़रूरत आपको नहीं है ज़्यादा, आपको फोकस करना है और सारे टॉपिक्स पे। इंग्लिश पेडागॉजी आप अगर बच्चे के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं तो बच्चे के पर्सपेक्टिव से सोच के अगर आप क्वेश्चन कर रहे हैं तो आपका क्वेश्चन करेक्ट हो जाएगा। फिर आते हैं हम अपने थर्ड पॉइंट पे, सेंटेंस, सेंटेंसेस से क्वेश्चंस आते हैं, सिंपल, कंपाउंड और उसमें नेगेटिव, जैसे कोई सिंपल सेंटेंस दे दिया उसमें नेगेटिव सेंटेंस आपको बनाने के लिए बोला गया कि इसमें इसका नेगेटिव सेंटेंस क्या होगा। सिंपल कंपाउंड सेंटेंसेस दिए हुए हैं उसमें आपको सिंपल बनाना रहेगा दो सेंटेंसेस को जोड़ के। फिर हम अपने नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाते हैं जिसमें सिनोनिम और एंटोनिम्स आपके दो मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे। फिर आ जाते हैं हम प्रेपोजिशन, ठीक है, प्रेपोजिशन पे या प्रेपोजिशन और कंजंक्शन से दो से तीन मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे और फिर वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से दो मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। ईडियम एंड फ्रेजेस से दो दो मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे। तो ये मेन मेन टॉपिक्स हैं जिसको आपको फोकस करना चाहिए जिस पे। फिर हम आज बढ़ जाते हैं अपने टॉप ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस पे जो कि previous year questions हैं और ये आए हुए हैं एग्ज़ाम्स में। सो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है कि यहाँ से क्वेश्चंस आपके बने। ठीक है, तो चलते हैं आज के अपने पहले क्वेश्चन पे। तो पहला हमारा, पहले आप मोटिवेशन, मोटिवेट थोड़ा हो लीजिए। यहाँ पे लिखा हुआ है कि अपने आप पर विश्वास करो, तुम्हारे अंदर कुछ ऐसा है जो हर बाधा से बड़ा है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, गौर करिएगा इस थॉट पे, ये दिल छू लेने वाला थॉट है। ठीक है, फिर हम आ जाते हैं आज के अपने पहले क्वेश्चन पे। तो पहला क्वेश्चन हमारा है, while teaching language to learners a teacher should teach. एक लर्नर को पढ़ाते टाइम टीचर क्या टीच करना चाहिए, उसको क्या पढ़ाना चाहिए, किस तरीके से पढ़ाना चाहिए। तो पहला है इन एन इंटीग्रेटेड मैनर, कि मतलब चीज़ों को उसको जोड़ के पढ़ाना चाहिए, या बी ऑप्शन है आपका, बी ऑप्शन है आपका by giving instructions, C option है थ्रू इमिटेशन, मतलब नकल करके, या इन आइसोलेशन, अलग करके। तो यहाँ पे आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, through in an integrated manner. Integrated manner का मतलब क्या है कि जो हमारी फोर लैंग्वेज स्किल्स होती हैं, नेमली रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग और लिसनिंग, मतलब कि पढ़ना, लिखना, बोलना और सुनना, ये हमारे जो लैंग्वेज स्किल्स हैं इनको जोड़ के इंटीग्रेटेड मैनर में टीचर को पढ़ाना चाहिए। ठीक है, अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं हम। दूसरा क्वेश्चन हमारा है, an intonation may not be a dash tone. Intonation में इसमें से कौन सा टोन नहीं होना चाहिए या नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहला है, तो सबसे पहला है लाउड, दूसरा है स्लाइडिंग, तीसरा है राइजिंग और चौथा है फॉलिंग। तो इंटोनेशन का मतलब होता है कि ये इंटोनेशन एक टोन होता है। जब भी हम बोलते हैं तो हमारे बोल में, हमारी बातचीत की भाषा में जो उतार चढ़ाव होते हैं उसको हम इंटोनेशन बोलते हैं। कहीं जैसे बोलते हैं where are you going, where are you going, तो वेयर में राइज हुआ आपके टोन का, फिर फॉल होता है, फिर राइज होता है। तो राइज एंड फॉल जो आपके टोन में, पिच में चेंजेस आते हैं आपके उसमें, तो उसको इंटोनेशन बोलते हैं। तो यहाँ पे डेफिनेशन जैसा कि मैंने लिखा हुआ है, an intonation is nothing but a tone, जिसमें ये दो टाइप्स के टोन होते हैं, that is falling tone and rising tone. तो इसमें क्या होता है कि पिच जो होता है, वॉइस की जो पिच होती है, keeps on changing when person speaks high और लो। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने ग्राफ आपको दिखा रखा है कि देखिए यहाँ पे वेयर में ग्राफ ऊपर गया, फिर यू पे, फिर आर पे, मतलब ये जो is am are helping verb है वो नीचे आ गया क्योंकि इस पर कम प्रेशर देना होता है, कम स्ट्रेस देना होता है, तो इसलिए यहाँ पे नीचे आ गया, फिर यू पे थोड़ा सा एम्फेसाइज किया गया, फिर गोइंग। ठीक है, तो ये जो उतार टोन के हमारे जो उतार चढ़ाव होता है उसको इंटोनेशन बोलते हैं। ठीक है, आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
तीसरा क्वेश्चन है हमारा, Riya a teacher of class two is presenting language items in her instructions and the learners are doing exactly as she is telling them to do, what is she practising. इस मतलब एक रिया क्लास टू की टीचर है, वो लैंग्वेज आइटम्स प्रेजेंट कर रही हैं अपने इंस्ट्रक्शन में लर्नर्स को, और लर्नर्स जो हैं, बच्चे जो हैं, वो एग्जैक्टली सेम चीज़ कर रहे हैं जो वो प्रैक्टिस करने के लिए इंस्ट्रक्शंस दे रही हैं। तो इससे वो क्या प्रैक्टिस करा रही हैं बच्चों को? पहला है कम्युनिकेटिव लैंग्वेज मेथड, क्या बोल भाषा की जो संप्रेषण भाषा है उस, उस मेथड की प्रैक्टिस करा रही हैं, टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स की प्रैक्टिस करा रही हैं, डायरेक्ट मेथड की प्रैक्टिस करा रही हैं, या ऑडियो लिंगुअल मेथड की प्रैक्टिस करा रही हैं। तो इसमें सही आंसर क्या हो जाएगा? आंसर बी, इसमें टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स की प्रैक्टिस करा रही हैं। ठीक है, आ जाते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है remedial teaching is for. Remedial teaching किस लिए होता है? तो ए ऑप्शन है the teacher is to teach better. ये इसमें आप, ये जो top 25 क्वेश्चंस हैं इसमें आप अपने आप को कॉपी लीजिए और इसमें देखिए कि आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं। Teacher is to teach better, improving the image of the school. C है learner to learn better, D है learner to learn better and teacher to improve her teaching. तो इसमें क्या होता है, रेमेडियल टीचिंग में आ, बच्चे को बेहतर समझाने की का की कोशिश की जाती है और इसमें टीचर जो होता है वो अपने स्किल्स को इम्प्रूव करता है। तो इसमें दोनों का टू वे प्रोसेस है। इसमें रेमेडियल टीचिंग में औपचारिक औपचारिक शिक्षा जिसको कहते हैं, ठीक है, तो इसमें बच्चे और टीचर दोनों की प्रॉब्लम्स और स्किल्स दोनों की बढ़ती हैं। ठीक है, मूव करते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Home language is is dash in a natural way. तो पढ़ होम लैंग्वेज जो होता है, जो हमारे घर की भाषा होती है, वो टॉट की जाती है ना नेचुरल प्रकृति वे में, प्राकृतिक वे में, या फिर प्रमोटेड प्रमोट की जाती है या एक्वायर की जाती है या लर्न की जाती है। तो ये हम जो हमारी होम लैंग्वेज होती है उसको हम एक्वायर करते हैं, बच्चा एक्वायर करता है। तो इसमें एक्सप्लेनेशन यही है, language acquisition is the process by which humans acquire the capacity to perceive, produce and use words to understand and communicate. आ जाते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following contains the word beginning with the same consonant sound. ये इजी क्वेश्चन है, ये आप कर लोगे। चार्म, चॉइस, चर्च, चर्च केमिस्ट्री तो नहीं कहेंगे ना, तो केमिस्ट्री हो जाएगा, चर्च केमिस्ट्री। तो जिसमें से सी एच सी एच च च इस, इसमें भी चाम में भी निकल रहा है, चॉइस में भी निकल रहा है, तो A will be the A will be the right answer. ठीक है, फिर अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Bilingual method was suggested by, पहला है डॉटसन, दूसरा है स्मिथ, तीसरा है हर्बर्ट, चौथा है रेडसन। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? सही आंसर हो जाएगा आपका डी। ठीक है, Redson will be the right answer. अब मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। I know you, I know you का the passive voice form of the sentence will be, इसका पैसिव वॉइस क्या होगा? He is known by me, he knows me, he is known to me, none of these. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, he is known to me. फिर मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The substitution table method was adopted by, the substitution table method was adopted by, A है डॉक्टर वेस्ट, बी है एच ई पाल्मर, सी है प्रोफेसर डी जे डॉटसन, डी है रॉबर्ट मैंगर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा answer B H E Palmer. ठीक है, मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The phonetic aspect of language deals with, phonetic जो हम बोलते हैं साउंड्स कैसे प्रोड्यूस होती है उसको फोनेटिक बोलते हैं। ठीक है, तो phonetic aspect of language deals with writing, reading. Phonetic का मतलब ये होता है, फ़ोन का मतलब क्या होता है? फ़ोन का मतलब साउंड होता है, तो उससे हम रिलेट कर सकते हैं कि साउंड से रिलेटेड होंगी कुछ चीज़ें। अगर इसमें आपको कुछ क्वेश्चंस नहीं भी आते हैं तो आप कीवर्ड्स को पकड़िए और कीवर्ड से आंसर को सॉल्व करने की क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करिए। तो इसमें राइटिंग रीडिंग से तो कोई मतलब ही नहीं, हाँ रीडिंग एक तरीके से कह सकते हैं। डी तो बिल्कुल भी नहीं होगा इसमें, डी और ए दो ऑप्शन तो कट गए आपके, डी और ए तो कट गया। अब ऑप्शन में बचा बी रीडिंग और दूसरा है साउंड। तो रीडिंग के साथ साथ अगर साउंड भी इसमें इंक्लूडेड होता तो आप सी आंसर लगा सकते थे, बट here यहाँ पे ऐसा कुछ है नहीं, तो C will be the right answer. Okay, so moving to our next question, write one word substitution for which can not be read. ये आपके वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का है, तो इसका क्या हो जाएगा कि जो नहीं लिखा जा सकता उसको क्या बोलते हैं। पहला है इनकॉरेजिबल, दूसरा है इलेजिबल, सी है एलिजिबल और डी है इलिटरेट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इलेजिबल।
Illegible which can not be read, okay, illegible हो जाएगा इसका सही आंसर। और भी मैं बता देती हूँ, इनकॉरिजिबल का मतलब होता है असंशोधनीय, मतलब कि जो करेक्ट ना किया जा सके, दूसरे वर्ड में बोल सकते हैं, जिसमें कोई संशोधन ही ना किया जा सके तो उसको इनकॉरिजिबल बोलते हैं। और एलिजिबल योग्य, पता होगा आप लोगों को, इलिटरेट निरक्षर, ठीक है। फिर मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। उसके पहले मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लग रहा हो तो please like share and subscribe कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरी नेक्स्ट वीडियो आपको तुरंत मिल जाए और उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए, जिससे कि आप सीटेट एग्जामिनेशन से पहले चीज़ों को क्वेश्चंस करके जा सको और वहाँ पे कॉन्फिडेंट फील कर सको। फिर मूव करते हैं अपने ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। Which of the following is an oxymoron. Oxymoron का मतलब आ, क्या होता है? ये बेसिकली एक फ्रेज होता है जिसमें जो दो वर्ड से मिलके बने होते हैं, जिसमें दोनों वर्ड्स जो होते हैं वो ऑपोजिट नेचर के होते हैं, ठीक है, एक दूसरे के उल्टे होते हैं, ठीक है। जैसे ब्राइट लाइट, तो ब्राइट लाइट में ब्राइट भी लाइट के सेंस में ही है और लाइट भी, तो दोनों कहीं ना कहीं एक ही तरफ जा रहे हैं, सिनोनिम है। फिर दूसरा है क्लस्टर बीन्स, बीन्स और क्लस्टर कहीं ना कहीं कुछ कुछ सिमिलैरिटीज़ हैं इसमें, तो और फिर सी है deafening silence. Deafening silence, deafening का मतलब होता है वेरी बैड और साइलेंस का मतलब होता है complete lack of noise. Sorry, deafening का मतलब होता है वेरी लाउड एंड साइलेंस का मतलब होता है कंप्लीट लैक ऑफ नॉइज़। तो एक तरफ वेरी लाउड है, दूसरी तरफ साइलेंस है, तो they these both words are opposite to each other, so they are called oxymoron. So right answer will be C. Now moving to our next question, identify the odd word from the following. इसमें से विषम शब्द कौन सा है ये आपको बताना है। तो पहला है जॉय, दूसरा है सॉरो, तीसरा है हैप्पीनेस और चौथा है ब्लिस। तो जॉय, हैप्पीनेस, ब्लिस ये कहीं ना कहीं एक दूसरे के सिनोनिम हैं, तो right answer will be B, ठीक है। ये ऑड वन आउट है इसलिए right answer will be B. Moving to our next question, preposition आपको बताना है इसमें से, इसमें से कहाँ कौन सा प्रेपोजिशन फिल होगा। तो I tried dash relieve them dash their poverty, कि मतलब मतलब मैं उसको रिलाइव करना चाहा उनके पावर्टी को लेके, ठीक है, उनकी गरीबी को लेके। तो इसमें सही प्रेपोजिशन क्या होगा? ट्राइड के बाद आपको प्रेपोजिशन का कौन सा प्रेपोजिशन किस वर्ड के बाद लगता है, मैं आपको एक पूरा चार्ट प्रोवाइड कर दूंगी, तो उससे आप लर्न कर सकते हो ईजिली, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, I tried to relieve them of their poverty. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है, इसका सही आंसर बी हो जाएगा। So moving to our next question, we dash the matter yesterday, we discussed about the matter, we discussed of the matter, we discussed the matter और discussed, we discussed well the matter yesterday. तो right answer will be C, ठीक है। Moving to our next question, choose the correct synonym of the word chaos. Chaos का मतलब होता है कि बहुत शोर गुल, भीड़ भड़का, ये सब, ये सब कायोटिक एटमॉस्फेयर या कायोटिक कायोस का मीनिंग है। तो पहला है डिसऑर्डर, दूसरा है ब्लैंक, तीसरा है गैप, चौथा है डिफरेंस। तो right answer will be A, ठीक है। Moving to our next question, choose the correct meaning of the following phrase to bring to light. तो ए ऑप्शन है टू रिवील, बी ऑप्शन है टू कंसील, सी ऑप्शन है टू अपील, डी ऑप्शन है टू प्रेज। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? Right answer will be A, ठीक है, to reveal. Moving to our next question, language is one of the most important characteristic form of the human behaviour. It is the statement of. ये किसका स्टेटमेंट है? लैंग्वेज इस जो भाषा होती है ये ह्यूमन बिहेवियर की सबसे इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है उसके कैरेक्टरिस्टिक फॉर्म करने में, ठीक है। तो ये किसका स्टेटमेंट है? एच ए ग्लीसन का, दूसरा है मैकलेवर एन एज का, महात्मा गांधी का या डॉक्टर आर के अग्रवाल का। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा इसका सही आंसर, ठीक है। Moving to our next question, dash villages were washed away flood. मतलब यहाँ पे कौन सा वो प्रेपोजिशन आएगा? वन आएगा, नन आएगा, एनी आएगा या मिनी आएगा? तो विलेजेस है तो वन तो नहीं आ सकता, नन भी नहीं आ सकता, ठीक है। तो मेनी और एनी में कंफ्यूजन होगी आपको, तो यहाँ राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, that is many villages were washed away by floods, ठीक है। Question number twentieth, after years of after years of war the people long for a lasting. पहला है पेस, दूसरा है पीस, तीसरा है पीस, चौथा है पाइस। तो पेस का मतलब होता है कि स्पीड, गति, और पीस का मतलब यहाँ सेकेंड बी ऑप्शन में पीस का मतलब होता है कि पीस ऑफ पेपर, मतलब छोटा टुकड़ा, ठीक है। पेस का मतलब गैप, पेस का मतलब गैप, पीस का मतलब स्मॉल पार्ट ऑफ समथिंग, ठीक है। एंड यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? पीस। पीस का मतलब शांति होती है, ठीक है। Moving to our next question, please dash our sincere apologies. तो एक्सपेक्ट, एक्सपेक्ट का मतलब आशा करना, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट का मतलब कि स्वीकार करना, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्वीकार करना हो जाएगा, ठीक है। और एक्सीड का मतलब बढ़ना होता है, एक्सेप्ट का मतलब एक्सेप्शन की मतलब उसको छोड़कर। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? एक्सेप्ट, ठीक है। Moving to our next question, people use to dash that earth was flat. तो इसमें सही वर्ड क्या आ जाए आएगा? बिलीव। इसमें बेसिकली आपको स्पेलिंग चेक करना है, कौन सी स्पेलिंग। यहाँ पे बिलीव का मतलब होता है कि भरोसा, भरोसा करना, विश्वास करना। तो यहाँ पे आपको अगर स्पेलिंग पता होगी, इसका मतलब पता होगा तो आप सही कर लोगे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। Moving to our next question, the the was almost more than he could, ठीक है। यहाँ पे कुछ गलती है, सॉरी, यहाँ पे कुछ गलती है, इस क्वेश्चन को स्किप करते हैं, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। What is the system of rule that governs how words can be meaningfully arranged to form phrases and sentences? ये किसी की डेफिनेशन बता रहा है कि सिस्टम ऑफ क्या वो क्या होता है जो सिस्टम ऑफ रूल्स को फॉलो करता है और वर्ड को मीनिंगफुली अरेंज करता है to form phrase and sentence. वाक्य और फ्रेज बनाने में एक मीनिंगफुल तरीके से अरेंज करके ये चीज़ें करता है, तो उसको क्या बोलते हैं? फोनीम बोलते हैं, लैंग्वेज बोलते हैं, सिंटैक्स बोलते हैं या मॉर्फीम बोलते हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सिंटैक्स हो जाएगा, ठीक है, इसको सिंटैक्स बोलते हैं। Moving to our next question and the last question, आज के लिए सबसे लास्ट क्वेश्चन है, तो इसके बाद हम एंड करेंगे अपने सेशन को। Did you really dash the money yesterday? तो पहला है नीडेड, दूसरा है नीड, तीसरा है नीड, चौथा है नीड। तो इन सब का मतलब मैं आपको बता देती हूँ। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर डी हो जाएगा।
ठीक है। डिड यू, डिड के साथ हमेशा, डिड के साथ हमेशा फर्स्ट फॉर्म लगता है, ठीक है, फर्स्ट फॉर्म, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगता है हमेशा, तो नीडेड नहीं होगा यहाँ पे इसलिए। और नीड का मतलब गूंथना होता है, ठीक है, और ये ऐसा कोई वर्ड होता नहीं है, तो यहाँ पे आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, नीड, ठीक है। नीड इसलिए होगा जब भी, जब भी डिड लगेगा तो उसके साथ first form of the verb लगता है, ठीक है। गलती मत करिएगा क्योंकि ये गलतियाँ होती हैं, सिली मिस्टेक्स होती हैं, ठीक है। तो आज का सेशन कैसा लगा कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताइएगा। तो अपने सेशन को यहीं पे एंड करती हूँ, तब तक के लिए थैंक यू। मस्त रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और सीटेट की प्रिपरेशन करते रहिए। Thank you so much.